आज के इस वीडियो में बताएँगे, अगर आप इंटर पास प्रोत्साहन राशि के लिए या मैट्रिक पास प्रोत्साहन राशि के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना चाह चाह रहे हैं तो उससे करने से पहले आपको ये वीडियो देखना अनिवार्य हो जाता है, क्योंकि बिहार सरकार ने कुछ बैंक की लिस्ट जारी किए गए हैं कि अगर उस बैंक का आपका अकाउंट है तो आप मैट्रिक इंटर प्रोत्साहन राशि में यूज़ नहीं कर सकते। अगर आप यूज़ करते हैं तो आपका जो बैंक जो रुपया होगा प्रोत्साहन राशि वो नहीं आएगा। तो हम जानेंगे कौन से बैंक को रोक लगाया गया है, कौन से बैंक का अकाउंट आप प्रोत्साहन राशि में यानी कि मैट्रिक फ़र्स्ट में इंटर फ़र्स्ट करने पे जो मिलता है वो बैंक अकाउंट आप नहीं दे सकते हैं। हम आपको पीडीएफ दिखाएँगे बिहार सरकार के द्वारा जारी किया गया है, जिसमें कुछ बैंक के नाम दिए गए, उस बैंक का अगर आपका अकाउंट है तब आप जो है नहीं लगाएँगे अपना बैंक पासबुक, अपनी बैंक की डिटेल प्रोत्साहन राशि ऑनलाइन अप्लाई करने में। और कौन सा बैंक का लगा सकते हैं, कौन सा बैंक का नहीं लगा सकते, ये भी हम जानेंगे। उसके लिए आपको आना होगा मेधा सॉफ्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहाँ से आप इंटर मैट्रिक के सभी तरह के अप्लाई प्रोत्साहन राशि के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे ट्वेल्थ का दिया है, ट्वेल्थ वाले की वेबसाइट पे हम रिडायरेक्ट होते हैं और ट्वेल्थ वाली वेबसाइट पे हम आ चुके हैं। जैसे हम यहाँ पे आएँगे तो यहाँ पे मिलेगा डाउनलोड का ऑप्शन और यहाँ पे guideline for registration on inter 2021 scholarship portal. तो इस पर आप क्लिक करेंगे, आपके सामने एक पीडीएफ ओपन हो जाएँगे जो कि बिहार सरकार के द्वारा जारी किया गया है। तो इस पीडीएफ में बहुत प्रक्रिया बताया किस तरह अप्लाई करना है। मैं आपको मेन मुद्दे पर ले चलता हूँ, कौन सा बैंक का देना है, कौन सा बैंक का नहीं देना उसके बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे दिया गया, ध्यान रहे कि बैंक खाता छात्रा के अपने नाम से होना चाहिए, यानी जो भी स्टूडेंट है स्टूडेंट का नाम से ही बैंक अकाउंट होना चाहिए, ना कि उनके गार्जियन का नाम से होना चाहिए। और उनका अकाउंट सेल्फ अकाउंट होना चाहिए, ज्वाइंट अकाउंट नहीं होना चाहिए। अगर ज्वाइंट अकाउंट देते हैं तो फिर भी आपको रुपया नहीं आएगा, अगर किसी गार्जियन का दे देते हैं फिर भी आपको रुपया नहीं आएगा। इसलिए स्टूडेंट का नाम का बैंक अकाउंट होना चाहिए, वो भी सिंगल अकाउंट होना चाहिए, यानी कि ज्वाइंट नहीं होना चाहिए। और साथ साथ करें ये खाता राजकीय बैंक में मान्यता प्राप्त किसी निजी बैंक का होना चाहिए, यानी कि बिहार राज्य के ही किसी बैंक का आपका बैंक अकाउंट होना चाहिए, अथवा इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में बिहार के अवस्थित किसी भी शाखा में, यानी कि पेमेंट बैंक के भी आप पासबुक को बैंक डिटेल को यूज कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि बिहार में जो राजकीय बैंक है उस बैंक का भी आप पासबुक को यूज कर सकते हैं। और साथ साथ इंडिया पोस्ट यानी कि पेमेंट्स बैंक वगैरह जो होते हैं, payments bank, Airtel payment bank, Paytm payment bank और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, यानी कि पेमेंट बैंक के भी जो अकाउंट है उसे भी आप यूज कर सकते हैं। ये तो बात हो गई यूज कर सकते, लेकिन यहाँ पे दिया गया राजकीय बैंक का आप यूज कर सकते, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कुछ बैंक का यहाँ पे नोटिस जारी किया गया है, उस बैंक का आप यूज नहीं कर सकते। वो कौन सा बैंक वो भी हम आपको दिखा देते हैं। मैं आपको बता दूं ये नोटिस जो ये नोटिस 2020 का है, लेकिन यही रूल्स जो है 2021 के भी स्टूडेंट को के लिए लागू होता है, इसलिए नोटिस 2020 का है, लेकिन यही रूल 2021 के भी स्टूडेंट को लागू होता है, ठीक है। ये मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ। उसके बाद इसी वेबसाइट पे आएँगे आप जानने के लिए कौन सा बैंक का यूज नहीं कर सकते। इसी वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पे इंपॉर्टेंट गाइडलाइन आपको मिलेंगी, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे कुछ नीचे आ जाएँगे और नीचे आने के बाद यहाँ पे कुछ बैंक के नाम दिए गए, जैसे कि इलाहाबाद बैंक यहाँ पे दिए गए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इलाहाबाद बैंक और Andhra bank, corporation bank, Dena bank, oriental bank of commerce, यहाँ पे बहुत सारे के बैंक है, जैसे United bank of India, Vijay bank है, और ये सब बैंक जो है आर नॉट अलाउड, यानी क्या है ये सब बैंक जो अलाउड नहीं है तो इस सब बैंक को आप यूज ना करें अपने स्कॉलरशिप आवेदन में, यानी प्रोत्साहन राशि ऑनलाइन अप्लाई में इस बैंक का अगर आपका अकाउंट है तो आप नहीं डालें, नहीं तो आपका जो रुपया वो नहीं आएगा। तो यहाँ पे साफ साफ बैंक के नाम लिखे गए, इलाहाबाद बैंक, आंध्रा बैंक, ये सभी आप देख लीजिए, मैं आपको हाईलाइट भी यहाँ पे वीडियोज में कर रहा हूँ। तो ये बैंक का अगर आपका बैंक अकाउंट है तो आप इस बैंक का अकाउंट ना यूज करें, नहीं तो आपका प्रोत्साहन राशि नहीं आएगा। तो जैसा कि मैंने आपको बता दी ये बैंक का अकाउंट है तो यूज नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा जो किसी अदर बैंक का आपका अकाउंट है तो आप यूज कर सकते हैं, लेकिन याद रहे वो बैंक अकाउंट जो होना चाहिए वो आपका बिहार राज्य के ही किसी ब्रांच का होना चाहिए। बिहार से अलावा अलावा कोई किसी अदर स्टेट का ब्रांच का आपका अकाउंट नहीं होना चाहिए, यानी कि बिहार राज्य में ही किसी ब्रांच का आपका अकाउंट होना चाहिए, ये सब बैंक को छोड़कर। जिसमें मैंने बताया था कि पेमेंट बैंक का भी आप अकाउंट यूज कर सकते हैं, तो आप पो-, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के भी अकाउंट को यूज कर सकते हैं। छोटी सी जानकारी कैसी लगी हमें आप कमेंट करके ज़रूर बताएं।